Hello friends, welcome to Mission Kvs. स्वागत है आपका Mission Kvs में। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों में हम लोगों ने पद्मा पुरस्कार के बारे में, उसकी हिस्ट्री के बारे में, बैकग्राउंड के बारे में, एरियाज़ के बारे में और कुछ रूल रेगुलेशन फैक्ट्स के बारे में पढ़ लिया था। अब 2023 में कुल 106 पद्मा अवार्ड दिए गए हैं, जिसकी डिटेल मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताई थी। एक बेसिक ड्राफ्ट मैंने दे दिया था कि भाई 106 कुल लोगों को दे दिया गया था पद्मा पुरस्कार, इस बार 2023 में दिया गया है। और हमको पता है इसकी अनाउंसमेंट कब होती है, 25 जनवरी की शाम को हो जाती है, यानी eve of twenty six of January, यानी गणतंत्र दिवस की संध्या के को लेकर इसकी जो घोषणा कर दी जाती है कि भाई कितनों को मिलेगा। 120 से ज़्यादा को हम नहीं दे सकते। उसमें भी जो मरणोपरांत हो गए या एन आर आईज़ वगैरह हो गए, उनको छोड़कर आ, कम से कम 120 लोगों के बाद तो हम दे ही नहीं सकते पद्मा पुरस्कार। तो तीन प्रकार के पुरस्कार हैं पद्मा पुरस्कार की श्रेणी में, और सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्म विभूषण, फिर उसके बाद पद्म भूषण आता है और फिर पद्मश्री आता है। तो इसके बारे में आज डिटेल से थोड़ी चर्चा करते हैं कि 2023 में किसको क्या प्राप्त हुआ है, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें ऐड होके मिलेंगी आपको, और आपके एग्जामिनेशन के लिए खास करके जीएस के लिए, DSSSB के जीएस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एनसीईआरटी के अलावा जीएस के पार्ट में हमें करंट अफेयर के टॉपिक, अवार्ड्स, स्पोर्ट्स इत्यादि के टॉपिक्स देखने को मिल जाते हैं। So let's start. और उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है पीडीएफ पाने के लिए। पीडीएफ इसमें डलना शुरू हो जाएंगी अब धीरे धीरे करके, अब डालना शुरू किया और एक बार और उसमें एडिट करके डालना तेज़ी से शुरू करेंगे। पीडीएफ पाने के लिए एक टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इसके अलावा आप अपना केवीएस टाइप करके भी डायरेक्ट पहुंच सकते हैं। ए और के इसमें कैपिटल है। ओके, सो 2023 में कुल 106 पद्मा अवार्ड्स दिए गए। अभी ये 106 पद्मा अवार्ड्स का डिवीज़न कैसे हुआ, यानी पद्म विभूषण कितने दिए गए, पद्म भूषण कितने दिए गए और पद्मश्री कितने दिए गए, आओ इस पर चर्चा करें। तो पद्म विभूषण जो है वो 6 दिए गए हैं, 6 लोगों को दिए गए हैं। पद्म भूषण 9 लोगों को दिए गए और पद्मश्री 91 लोगों को दिए गए। ऑब्वियस सी बात है, हम इसमें इन दोनों पर ज़्यादा फोकस करेंगे। इसकी लिस्ट आपको टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगी बाकायदा प्रॉपर, और उसमें भी मैं कुछ हाईलाइटेड नेम रखूँगा जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिनके नाम पेपर में दिखाई दे सकते हैं, ठीक है। तो इन पे अच्छे से चर्चा करते हैं, थोड़ा अनसंग हीरोज़ को भी जानेंगे जो पद्मा अवार्ड के हकदार थे और जिनको पद्मा अवार्ड मिला है, जिन्होंने कुछ बहुत बढ़िया बेहतरीन काम किया सोसाइटी के लिए। सो, पद्म विभूषण की अगर बात कर लें तो पद्म विभूषण 6 व्यक्तियों को मिला है, और उसमें भी पोस्ट ह्यूमस यानी मरणोपरांत इसमें 3 लोग रहे हैं, ठीक है। और इनकी फील्ड यानी डिसिप्लिन अलग अलग रहे हैं, एरियाज़ अलग अलग रहे हैं, और अलग अलग एरियाज़ के अकॉर्डिंग इनको पद्मा विभूष विभूषण अवार्ड दिया गया है। आइए इसकी विस्तार से चर्चा करें। इन हस्तियों को पद्म विभूषण मिला है, 6 लोग हैं। दिलीप डॉक्टर दिलीप महालनोबिस, बालकृष्ण दोषी, इन दोनों को मरणोपरांत मिल गया है, और मुलायम सिंह जी, इनको भी मरणोपरांत मिला है। इसके बाद उस्ताद जाकिर हुसैन, एस एस कृष्णा और श्रीनिवास वर्धन, ठीक है। तो इनके बारे में ज़रा देखें आगे।
पद्मा अवार्ड में सबसे पहले दिलीप महालनोबिस दिलीप महालनोबिस मेडिसिन के क्षेत्र से संबंधित है, वेस्ट बंगाल से आते हैं और इनका सबसे बड़ा योगदान बीसवीं सेंचुरी की जो सबसे बड़ी डिस्कवरी थी O R S oral rehydration जो सॉल्यूशन होता है, वो इनकी सबसे बड़ी खोज थी और लगभग पाँच करोड़ लोगों की इन्होंने जान बचाई है, क्योंकि वाटर से बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं और उसको कंट्रोल करने के लिए ओ आर एस अक्सर दिया जाता है। आप लोगों ने सबने ओ आर एस पिया है, तो उनकी कहीं ना कहीं डिस्कवरी इन्हीं के द्वारा की गई थी, इसीलिए इनको पद्म विभूषण दिया गया है। मृत्यु मरणोपरांत दिया गया इनको, यानी मृत्यु के बाद। नेक्स्ट है हमारे बालकृष्ण दोषी जी। बालकृष्ण दोषी जो है ये अदर कैटेगरी में आते, अदर कैटेगरी देखो अब जो पद्मा अवार्ड्स में बहुत सारी कैटेगरी है, कुछ अदर कैटेगरीज भी आती है। उस अदर कैटेगरी में ये आर्किटेक्ट रहे हैं, आर्किटेक्चर की कैटेगरी में इनको पद्म विभूषण मिला है। ये मॉडर्निस्ट आर्किटेक्चर को समझते हैं इंडिया के, इस चक्कर में इनको पद्म विभूषण मिला है। इसके बाद पद्म विभूषण के एक और हकदार श्री मुलायम सिंह यादव जी, इनका भी अभी निधन हुआ था, तो उसके बाद इनको मिला है। उत्तर प्रदेश से आते हैं ये और ये सीएम रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के और यूनियन कैबिनेट में मिनिस्टर ऑफ डिफेंस भी रह चुके हैं फॉर्मर, और इस, इसीलिए इनको पद्म विभूषण मरणोपरांत दिया गया है अभी 2023 में। इसके बाद जाकिर हुसैन, ये तबला वादक हैं और काफ़ी फेमस हैं, बहुत ज़्यादा फेमस है तबला वादक, आपने इनको कहीं ना कहीं देखा ज़रूर होगा, इनको पद्म विभूषण से नवाजा गया। अब इसके बाद पद्म भूषण की बात कर लेते हैं। पद्म भूषण नौ लोगों को दिया गया है। नौ लोगों की कैटेगरी बहुत बेहतरीन कैटेगरी है, इसमें काफ़ी लोग बेहतरीन काम करने वाले आए हैं। देखो जितने लोगों को पद्मा अवार्ड मिला है, चाहे वो किस कोई भी मिला हो, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, सबको बेहतरीन कैटेगरी समाज में बेहतरीन योगदान के लिए दिया गया है और हमें जानते हैं कि 120 से ज़्यादा दिया जा नहीं सकता, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें एस एल भैरप्पा, जो एस एल भैरप्पा जी हैं, इनको दिया गया है। ये लिटरेचर और एजुकेशन के क्षेत्र में दिया गया है, कर्नाटक कर्नाटक से आते हैं ये, और इंडिया मतलब सोसाइटी और वैल्यूज़ के बारे में, इंडियन एपिक्स के बारे में जो लिखना पसंद करते हैं और एजुकेशन से लिटरेचर से रिलेटेड है ये, ठीक है। चौबीस नॉवल लगभग लगभग अभी तक लिख चुके हैं, चौदह भाषा में ट्रांसलेटेड ट्रांसलेटेड है इनकी नॉवल, ठीक है। इसके बाद आते हैं श्री कुमार मंगलम बिरला, ये आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन हैं, इनको भी पद्म पद्म भूषण मिला है 2023 में, ठीक है। आदित्य बिरला ग्रुप से आप सभी भली परिचित हैं। इसके बाद प्रोफेसर दीपक धर, ये साइंस एंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इनको मिला है, महाराष्ट्र से आते हैं ये, ठीक है। तो इनको क्या मिला है, पद्म भूषण मिला है। नाम याद रखेंगे आपको, इसीलिए मैंने पिक्चर डाली है ताकि कहीं ना कहीं आपके दिमाग में नाम क्लिक कर जाए, अगर एग्ज़ाम में कोई ऑप्शन आ जाए तो आप एलिमिनेट कर सकें गलत ऑप्शन को। इसके बाद श्री वानी जयराम, इनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है, आर्ट से रिलेटेड क्षेत्र से हैं, तमिलनाडु से आती हैं, लेजेंडरी सिंगर हैं और अठारह जो लैंग्वेजेस हैं उनमें बहुत सारे सॉन्ग्स गाए हुए हैं इन्होंने और तमिलनाडु से आती थी, लेकिन अब इनकी मृत्यु हो चुकी है मरणोपरांत। अब इनको फेबररी के आसपास इनकी मृत्यु हो गई थी, फेबररी में जहाँ तक मुझे याद है। तो आर्ट संगीत के क्षेत्र से आती हैं, तमिलनाडु से, इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, ठीक है। हालांकि हम लोग ये जानते हैं कि आमतौर पर पद्म जो पद्मा पुरस्कार है वो मरणोपरांत मुश्किल ही दिया जाता है, लेकिन इस बार देखा गया है कि खास सिचुएशन में हम पद्मा पुरस्कार दे सकते हैं। फिर आध्यात्मिक गुरु चिन्ना जीयर स्वामी जी, ठीक है, इनको भी स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिज्म यानी जो आपका भक्ति वगैरह है, इसके इसको लेकर स्कॉलर, एक वैदिक स्कॉलर हैं, इनको भी पद्म भूषण इस चीज़ में दिया गया है। ये अपनी वैदिक स्कॉलर इन सब के लिए जाने जाते हैं और इसीलिए इनको ये अवार्ड मिला है पद्म भूषण। फिर श्रीमती सुमन कल्याणपुर, ये आर्ट के क्षेत्र से आती हैं, इनको भी पद्म भूषण मिला है, ठीक है। फिर प्रोफेसर कपिल कपूर लिटरेचर और एजुकेशन से आते हैं और Indian grammatical theories and model के लिए इनको मिला है। और इसके अलावा इंडियन जो सोसाइटी है, इंडियन जो कल्चर है, हिंदुज़्म है, उसके बारे में भी लिखते हैं, तो इसलिए इनको ये पद्म भूषण अवार्ड मिला है। आपको बेसिकली नाम पर फोकस करना है काम से ज़्यादा, क्योंकि का, काम अच्छे हैं तभी तो नाम है और तभी तो अवार्ड है, बट हमें थोड़ा बहुत नाम याद होना चाहिए। देखो क्वेश्चन ज़्यादातर बनने की चांसेस पद्म भूषण और पद्म विभू पद्म विभूषण और पद्म भूषण से ही है, क्योंकि कहीं ना कहीं ऑप्शंस इसमें मतलब ये है कि प्रोमिनेंट लोग डाले गए हैं इसमें। प्रोमिनेंट तो खैर सारे पद्मा अवार्ड वाले बंदे एक सौ छः के एक सौ छः, बट ऊपर वाले हैं थोड़े, तो ऊपर की कैटेगरी से क्वेश्चन उठाया जा सकता है, एक अजम्पशन है तो हमें पता होना चाहिए। फिर मेरी फेवरेट ऑथर सुधा मूर्ति जी, समाज सुधारक, समाज सुधार के क्षेत्र में इनको मिला है और इसके अलावा अच्छी लेखिका भी हैं, बहुत अच्छा लिखती हैं और सोशल वर्क करती हैं, और इसी वजह से इनको ये पद्म पद्म भूषण मिला है, पद्म भूषण, ओके। इसके बाद श्री कमलेश जी पटेल, ये स्पिरिचुअलिज्म है, आ, मतलब ये एक भक्ति से भक्ति के मार्ग पर चलते हैं और अपने हिसाब से लोगों को जागरूक करने का काम भी करते हैं। स्पिरिचुअलिज्म भी एक कैटेगरी है इस अवार्ड की और ये तेलंगाना से आते हैं, इनको पद्म भूषण मिला है। अब कुछ अनसंग हीरोज़ हैं जिनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, क्यों किया गया है, किस लिए किया गया है, जानते हैं इसके बारे में, ये भी बहुत ज़रूरी है। एक दो अनसंग हीरोज़ के बारे में मैंने बताया है। इसमें जो सबसे पहले अनसंग हीरो है हमारे दिलीप महालनोबिस जी, इसके बा, इनके बारे में मैंने बताया था, इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इन्होंने ओ आर एस की खोज की थी। ओ आर एस जो ड्रिंक है आपका, ओ आर एस जो पैकेट नहीं आता, आप जानते हैं, पीते हैं लोग डिहाइड्रेशन को दूर करने के लिए, पानी की कमी को दूर करने के लिए और जल संबंधी बीमारी से बचने के लिए। तो उसकी खोज इन, इन्होंने की थी और पाँच करोड़ लाइफ अब तक ग्लोबली बचा चुके थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी हम लोगों के बीच में नहीं है। इसके अलावा दूसरे जो हैं अनसंग हीरो डॉक्टर रत्न चंद्रकर। रत्न चंद्रकर का एक डॉक्टर हैं अंडमान निकोबार आइलैंड में और इन्होंने अपनी सेवा दी है, बहुत बड़ा योगदान रहा है इनका। देखो, जो हम लोग आम लोग जो हैं वो आराम से डॉक्टर के पास जाकर कोई भी तरह का इलाज करा सकते हैं, लेकिन ट्राइबल लोग जो हैं वो अगर कभी गलती से बीमार पड़ जाएं तो वो कभी कहीं नहीं जा सकते, क्योंकि जंगल ही उनका घर है, वो थोड़े ना डॉक्टर के पास चले जाएंगे। तो एक खतरनाक जो जनजाति है अंडमान निकोबार की, जरावा समुदाय, उनको वहाँ पे खरसा रोग हो गया था। खरसा एक प्रकार का रोग है, वो इतना खतरनाक रोग था जिससे पूरी समुदाय, जरावा समुदाय है, वो विलुप्त होने वाला था, ख़त्म होने के कगार पे था। तो वहाँ पे जाकर रिस्क लेकर इन्होंने उनका इलाज करना शुरू किया और वहाँ के लोगों का जब इन, इन लोगों ने इलाज किया, जरावा समुदाय के लोगों का इलाज किया इन्होंने, तो उसके लिए इनको ये अवार्ड मिला है। काफ़ी बहुत बेहतरीन काम है, क्योंकि किसी भी तरीके से आप इन जनजातियों के पास जाओगे तो ये इंस्टेंट हमला करते हैं। तो लेकिन इन लोगों ने इनको एक्सेप्ट किया और जाके इन्होंने उन वहाँ के लोगों का इलाज किया और वहाँ के लोगों को खर-, खसरा रोग से बचाया। सो आई होप आपको ये पूरा 2023 का सम, समअप समझ में आ गया होगा। 91 जो पद्मश्री अवार्ड की लिस्ट है उसमें कुछ फेमस है, रवीना टंडन जी इनको मिला है, आनंद कुमार जी सुपर थर्टी वाले उनको मिला है, हुसैन ब्रदर राजस्थान के उनको मिला है। तो इनकी जो लिस्ट है मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। नॉर्मल रखी है वीडियो, शॉर्ट रखी है और लेकिन प्रिसाइज रखी है, बट इन्फॉर्मेटिव रखी है। पिक्चर्स का ज़्यादा यूज़ इसलिए किया है ताकि आपके दिमाग में कहीं ना कहीं याद रहे। ये करंट पर्सनैलिटीज़ हैं, कुछ का निधन हो चुका है लेकिन कुछ मौजूद हैं और आप कहीं ना कहीं खबरों में इनको देखते ही रहते हैं, तो आपके दिमाग में चीज़ें क्लिक करते रहेंगी। एज अ एस्पिरेंट आपको करंट की जानकारी अच्छी खासी होनी चाहिए, चाहे आप भले ही डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको करंट की जानकारी होनी चाहिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching and please join our Telegram channel. Bye.